आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे इग्नू की इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें December 2022 के एग्ज़ाम रिजल्ट की भी अपडेट है। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ में वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहली अपडेट के बारे में बात करते हैं और दिल्ली के रीजनल सेंटर थ्री की तरफ से अपडेट जारी की गई है। ये एक लिस्ट जारी की गई है उन सभी स्टूडेंट्स की जिनकी जो डिग्री है वो वापस इग्नू के रीजनल सेंटर के अंदर ही आ गई है, यानी कि उन्होंने CONVOCATION का फॉर्म भरा था और CONVOCATION का फॉर्म में उन्होंने ये चूज़ किया था कि उनको डिग्री उनके घर तक पहुंचा दी जाए और उन्होंने फ़ीस भी उसकी सबमिट कर दी थी। लेकिन उसके बाद जब डिग्री उनके घर तक पहुंचाई गई तो वहाँ पर वो या तो अवेलेबल नहीं थे या फिर किसी भी कारण से उनका एड्रेस नहीं मिल पाया और जिसके कारण वो सारी डिग्रियाँ जो है वो रीजनल सेंटर में वापस आ गई हैं। पूरी लिस्ट जारी की गई है, पूरी लिस्ट चार पन्नों की है, जिसमें बताया गया है कि जैसे पहले आप देख सकते हैं कि स्पीड पोस्ट के जरिए 19 अप्रैल 2023 को भेजी गई थी, लेकिन उनको रिटर्न कर दिया गया 27 अप्रैल 2023 को। तो ये सारी जानकारी जो है वो दी गई है कि कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जिनकी डिग्री जो है वो वापस रीजनल सेंटर थ्री यानी कि दिल्ली के रीजनल सेंटर थ्री में वापस आ चुकी है और स्टूडेंट्स जो हैं वो वहाँ पर जाकर यानी कि रीजनल सेंटर के अंदर जाकर अपनी डिग्री को कलेक्ट कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने आपको कुछ दिनों पहले भी जानकारी दी थी कि ऐसे सभी स्टूडेंट जो कि थर्टी सिक्स CONVOCATION के, थर्टी फिफ्थ CONVOCATION के हैं, अगर आपने अभी तक CONVOCATION की फ़ीस सबमिट नहीं की है तो आप CONVOCATION की फ़ीस सबमिट कीजिए और आपको रीजनल सेंटर के जरिए आपकी डिग्री है, डिप्लोमा है या सर्टिफिकेट है, जो भी चीज़ है आपकी वो आपको रीजनल सेंटर के जरिए ही प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो ये लिस्ट है, आगे बाकी रीजनल सेंटर जो है उनकी तरफ से भी ऐसी लिस्ट जारी की गई है जहाँ पर बताया गया है कि उनके यहाँ पर कौन-कौन से स्टूडेंट हैं जिन्होंने या तो CONVOCATION की फ़ीस सबमिट नहीं की, इस वजह से उनकी डिग्री इशू नहीं की गई, या फिर उन्होंने फ़ीस सबमिट कर दी है लेकिन उनका एड्रेस नहीं मिल पाया, जिसके कारण उनकी डिग्री जो है वो अभी रीजनल सेंटर के अंदर ही रखी हुई है। तो आप इसको ज़रूर चेक करें। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और December 2022 के एग्ज़ाम रिजल्ट की आज एक और नई अपडेट देखने को मिली, जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि 7 July 2023 तक का स्टेटस यहाँ पर अपडेट कर दिया गया। कल 6 जुलाई को आपका ग्रेड कार्ड अपडेट किया गया था, साथ ही साथ आपके लिए December 2022 का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट अपडेट किया गया था और June 2022 का रिवैल्यूएशन का रिजल्ट अपडेट किया गया था और साथ ही साथ June 2023 का अर्ली डिक्लेरेशन का रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया गया था। लेकिन कल December 2022 के एग्जाम रिजल्ट की कोई भी नई अपडेट जारी नहीं की गई थी, लेकिन आज 7 July 2023 को December 2022 के एग्जाम रिजल्ट की नई अपडेट जारी की गई है। लेकिन आज अभी तक ग्रेड कार्ड या फिर और रिवैल्यूएशन की कोई नई अपडेट जारी नहीं की गई है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर ज़रूर कीजिए।